आज मैं आपके साथ में एक ऐसा फेशियल शेयर कर रही हूँ जिससे आप अपने चेहरे का सारा मेल कालापन दूर कर सकते हैं। इसको लड़का लड़की कोई भी लगा सकते हैं, ये सभी के लिए है। और ख़ास बात यह है कि ये पूरी तरह से नेचुरल है। इसके लिए आपको लेना है रो मिल्क, कच्चा दूध ऐड करना है आपको इसमें वाइल्ड टर्मरिक, कस्तूरी हल्दी और ऐड करना है हनी। मैंने डाबर का हनी लिया है, इसमें पाँच से छः ड्रॉप आपको हनी की ऐड करना है। दूध में लैक्टिक एसिड होता है, यह नेचुरल क्लींजर होता है और टर्मरिक एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक होती है जो हमारी स्किन को निखारने का काम करती है। तो टर्मरिक आपको लेना है, कस्तूरी हल्दी, वाइल्ड टर्मरिक या फिर आप अम्बा हल्दी ले सकते हैं। किचन की हल्दी नहीं ऐड करना है क्योंकि उसमें मिर्ची मसाले या फिर वो हमारी स्किन के लिए नहीं होती है, इसलिए क्योंकि कस्तूरी हल्दी आप एक बार ले लें और अपनी स्किन केयर के लिए रख लें, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। अब अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इसमें टू स्टेप है, पहले क्लींजर और इसके बाद में हम इससे फेशियल करेंगे। एलोवेरा जेल का हम फेशियल बनाएंगे और ये आपके चेहरे का सारा मेल तो रिमूव करेगा, साथ में ये pigmentation को दूर करेगा। झाइयाँ हैं चेहरे पे, दाग धब्बे हैं, काले निशान हैं, कालापन है, बहुत ज़्यादा वाइट हेड्स हैं, ब्लैक हेड्स हैं, तो ये इन सारी प्रॉब्लम को दूर कर देगा। और जिनके फेस पर छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं तो एलोवेरा जेल लगाना चाहिए, जिससे वो दूर हो जाते हैं, झाइयों को भी दूर करता है, नेचुरल मॉइस्चराइजिंग का काम करता है। ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है हमारी स्किन के लिए। तो आपको फ्रेश एलोवेरा लेना है, प्लांट वाला। अब आपको क्या करना है, एलोवेरा को जब आप तोड़ते हैं, कट करते हैं, तब आपको इसको अच्छे से वॉश करके कम से कम आधे से एक घंटे के लिए रख देना है। जो इसका येलो लिक्विड होता है वो जब निकल जाए तब आपको एक बार फिर से वॉश करना है और फिर से आपको उस साइड से कट कर देना है जहाँ से आपने तोड़ा था, जो उसका येलो येलो दिखता है वहाँ से कट करने के बाद में फिर आपको इसके जो कांटे होते हैं इनको हटा देना है। इस तरह से आपको जेल निकालना है। आप जेल निकालने के लिए आप चाहें तो इसको मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं या फिर आप नाइफ या फिर आप फोक की हेल्प से बहुत आसानी से इसका जेल निकाल सकते हैं।
तो कांटे वाला चम्मच लेना है आपको, फोक। अब इस तरह से जब आप करेंगे एलोवेरा जेल बहुत आसानी से निकल जाएगा। आप देख सकते हैं किस तरह से एलोवेरा जेल इसमें से निकल रहा है। तो एलोवेरा जेल हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसमें हीलिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो हमारी स्किन पर कोई भी साइड इफ़ेक्ट होता है उसको हील करने में हेल्प करता है और स्किन को रिपेयर करने का काम करता है aloe vera gel. Aloe vera gel fresh वाला बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है हमारी स्किन के लिए। तो आपको इसका जेल निकाल लेना है और ये जेल आपकी स्किन पर एक जादू सा कर देगा। जिस तरह से आप इसको लगाएंगे जो मैं बता रही हूँ, तो आप देखेंगे आपका फेस ऐसा क्लीन हो जाएगा जैसे कि आपने पार्लर से महंगा फेशियल कराया हो, और वो भी नेचुरल चीज़ों का यूज़ करके।
हम अपनी स्किन केयर करते हैं तो हमारी स्किन को कोई हार्म नहीं होता, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। जो भी इंग्रेडिएंट मैं इसमें ऐड करूँगी वो सारे नेचुरल ही हम यूज़ कर रहे हैं। तो अब आपको क्या करना है, आप देख सकते हैं मैंने aloe vera जेल निकाल लिया, इस तरह से ये जेल निकल गया है। अब आपको इसमें जो इंग्रेडिएंट ऐड करना है वो भी हम नेचुरल ही ऐड करेंगे, जो सभी के घरों में इजीली मिल जाता है। तो मैं इसमें ऐड करूँगी राइस फ्लोर, चावल का आटा। चावल का आटा नहीं है तो आपको क्या करना है, चावल को अपने मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है जार में डाल के, जितना आप लगाना हो या फिर आप थोड़ा सा ज़्यादा भी रख सकते हैं। एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके जब भी आपकी स्किन डल लगे तब आप ये फेशियल कर सकें। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच राइस फ्लोर चावल का आटा। तो चावल के आटे में ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, एंटी एजिंग गुण पाए जाते हैं जो हमारी स्किन से झाइयाँ झुर्रियों को दूर करता है, स्किन को ग्लोइंग बनाता है। यदि आपके फेस पर बहुत ज़्यादा वाइट हेड्स है तो ये उनको रिमूव करने का काम करता है। ये नेचुरल स्क्रब का वर्क करता है। आप मार्केट वाला स्क्रब यूज़ करते हैं, यदि आपने ये वाला स्क्रब यूज़ कर लिया तो आप मार्केट वाला स्क्रब हमेशा के लिए भूल जाएंगे, क्योंकि ये नेचुरल स्क्रब है। आप aloe vera जेल में इस तरह से यदि चावल का आटा ऐड कर लेते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसको मैं जो जिस तरह से मैं बता रही हूँ इस तरह से यदि आप लगा लेते हैं तो आप खुद ही हैरान रह जाएंगे। आपका फेस इतना क्लीन हो जाएगा, इतना सॉफ्ट हो जाएगा जैसे कि आपने पार्लर से फेशियल कराया हो। यदि आप पार्लर नहीं जाना चाहते हैं और कम बजट में आप अपनी स्किन केयर करना चाहते हैं, नेचुरल चीज़ों का यूज़ करके बिना साइड इफ़ेक्ट वाली चीज़ों का यूज़ किए आप अपने फेस पर ग्लो ला सकते हैं। जैसे ही बहुत सारे फेस्टिवल आ रहे हैं तो आप ये फेशियल ज़रूर करें। आप अपने फेस पर इंस्टेंट ग्लो देखेंगे, एकदम ग्लो, ऐसा ग्लो आएगा, वो भी बिना पैसे खर्च किए कम बजट में। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने राइस फ्लोर ऐड करके अच्छे से आपको इसको मिक्स कर लेना है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको करना है अपने फेस पर क्लिनजिंग। जो हमने क्लिनजिंग बनाई है क्लिनजर, अब आपको क्या करना है, कॉटन पैड लेना है। आप चाहें तो कॉटन भी ले सकते हैं, तो मैंने कॉटन पैड लिया है। अब आपको क्या करना है, अपने फेस इसमें डिप करके अपने फेस पर अच्छे से क्लिनजिंग करनी है। जो भी मिल्क है इसमें वो एब्जॉर्ब हो गया है हमारा जो क्लिनजर हमने बनाया है, और इस ये आपके फेस को बहुत अच्छे से क्लीन कर देगा। जो आप फेस वॉश साबुन का यूज़ करते हैं वो भी आपके फेस को इतना अच्छे से क्लीन नहीं कर पाता है डीपली, जितना एक कच्चा दूध को इस तरीके से लगाकर यदि आप अपने फेस पर मसाज करते हैं तो ये आपके फेस के जो पोर्स हैं उनको डीपली क्लीन करने का काम करता है। आपको अच्छे से क्लींजिंग करनी है, फेस पर यही दूध लगाना है जो हमने बनाया है, और अच्छे से मसाज करनी है। कम से कम पाँच मिनट तक अच्छे से अपने फेस पर मसाज कर ले। पाँच मिनट नहीं कर सकते तो आप कम से कम तीन से चार मिनट तक ज़रूर मसाज करें। इस तरह से आप मसाज करेंगे तो आपका फेस इतना क्लीन हो जाएगा। एक बार में एक स्टेप में ही आपका फेस एकदम क्लीन हो जाएगा। अच्छे से मसाज कर लेना है। अब आपको क्या करना है, अपने फेस को चाहे तो आप वॉश कर लें या फिर वॉश नहीं करें। इसी तरह से अब आपको क्या करना है, ये स्क्रब लगाना है पूरे फेस पर। अच्छे से लगा ले और मसाज करें। फेस पर कम से कम आपको पंद्रह मिनट तक मसाज करनी है इसको लगाकर। ये आपके चेहरे से सारा मेल ऐसे रिमूव कर देगा कि जैसे कि आपने पार्लर से फेशियल करा के आए हों और वो भी आप अपने हाथों से अपने घर पर ये फेशियल कर लेंगे तो आप पार्लर जाना हमेशा के लिए भूल जाएंगे, क्योंकि ये आपके चेहरे को इंस्टेंट क्लीन करेगा। इंस्टेंटली आपके फेस पर ग्लो आ जाएगा। अच्छे से लगा लेना है और मसाज करना है दोनों हाथों से। आपको सर्कुलर मोशन में मसाज करना है, नीचे से ऊपर की ओर राउंड राउंड घुमा के गोल गोल करके अच्छे से आप मसाज करेंगे। अच्छे से मसाज करके आपको क्या करना है, नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश करना है। आंखों के आसपास अच्छे से मसाज करना है। नोज़ पर यदि बहुत ज़्यादा वाइट हेड्स हैं तो आपको नोज़ पर भी अच्छे से मसाज करनी है। नीचे से ऊपर की ओर मसाज करें। मसाज करने से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे हमारे फेस पर ग्लो आता है, चमक आती है। हाइड कर देता है, समय से पहले फाइन लाइंस रिंकल कर देता आ गए हैं तो मसाज करने से
यदि झुर्रियाँ हैं तो झुर्रियों को भी ये गायब ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है मसाज करने से और फेस पर ग्लो आता है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बेल आइकन को ऑल पे जरूर क्लिक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।